Hello everyone, welcome back to my kitchen Renu Thakur. आज हम बनाने वाले हैं एक मिनी कॉम्बो जिसमें है Chole Chawal और भटूरे। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे छोले। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप छोले लिए हैं। इसको हम रात भर भिगा कर रखेंगे। उसके बाद हम इसको अगले दिन नमक और सोडे के साथ इसको सात से आठ सीटी आने तक हम उबाल लेंगे। छोले को उबालने के बाद इस तरीके से छोले हमें यहाँ पर मिल जाएंगे। पानी जो है छोले का वो हमें निकालना नहीं है, पानी हमें इसमें रहने देना है। जब हम छोले बनाएंगे, छोले की जो ग्रेवी होगी उसमें ये पानी काम आएगा, तो पानी को निकालना नहीं है, पानी को हम छोले में ही रहने देंगे। साथ ही हमें चाहिए टमाटो प्यूरी। मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर की प्यूरी बना ली है। ये प्यूरी हमारी जो ग्रेवी होगी उसमें बहुत हेल्प करेगी, हमारी जो ग्रेवी है इससे बहुत अच्छी बनेगी। साथ ही यहाँ पर हमें चाहिए कुछ खड़े मसाले, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून जीरा, थोड़ा सा अदरक, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक बड़ी इलायची, चार से पाँच मैंने यहाँ पर काली मिर्चें ली हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटे तेज पत्ता लिए हैं। अब हमें चाहिए एक कढ़ाई या पैन, उसको हम गैस पर रखेंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ पर मीडियम रखेंगे। साथ ही अब हमें यहाँ पर चाहिए दो बड़े टेबल स्पून ऑयल। मैंने यहाँ पर चमचे से लिया है तो ये दो टेबल स्पून ऑयल है। कोई भी कुकिंग ऑयल आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। अब हम इसमें ये सभी खड़े मसाले और अदरक हरी मिर्च डाल देंगे। इन सबको हम यहाँ पर एक साथ ही डाल देंगे और इनको हमें हल्का भूनना है। बहुत ज़्यादा ब्राउन इनको नहीं करना है, हल्का हमें इन्हें यहाँ पर भूनना है। लगभग हमें यहाँ पर इन्हें डेढ़ से दो मिनट के लिए भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, गैस का फ्लेम हाई नहीं होना चाहिए। अगर गैस का फ्लेम हाई होगा तो हमारे सभी मसाले यहाँ पर जल जाएंगे, तो इस बात का खास ध्यान रखिएगा। गैस का जो फ्लेम है वो हमें यहाँ पर मीडियम रखना है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून हींग। हींग डालने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से यहाँ पर मिला देना है। सभी मसाले यहाँ पर हमारे लगभग भुन चुके हैं। ये देखिएगा मसालों का जो कलर है यहाँ पर हल्का चेंज हो चुका है। अब यहीं पर हम इसमें मिला देंगे टमाटो प्यूरी। टमाटो प्यूरी डालने के बाद हमें इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से चलाना है। प्यूरी हमारे खड़े मसालों में मिल चुकी है। इसी स्टेज पर अब हम इसमें मिला देंगे सभी मसाले। यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून नमक लिया है, वन फोर्थ टी स्पून मैंने यहाँ पर रेड चिली पाउडर लिया है, लाल मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून मैंने यहाँ पर लिया है धनिया पाउडर, वन फोर्थ लिया है गरम मसाला। साथ ही अब हम इसमें वन टीस्पून ऐड करेंगे छोला मसाला। ये छोले मसाला हमने यहाँ पर डाल दिया है। इसके बाद हमें इसे अच्छे तरीके से मिला देना है ताकि ग्रेवी में जो हमारे मसाले हैं अच्छे तरीके से मिल जाएं। और हमें इसे यहाँ पर तब तक पकाना है जब तक कि ग्रेवी से जो तेल है वो अलग ना दिखने लगे। ग्रेवी में जब तेल अलग दिखने लगेगा तब हमारा मसाला पक जाएगा। उसके बाद हम इसमें छोले डालेंगे। मसाला हमारा यहाँ पर पक चुका है, तेल और मसाले अलग दिख रहे हैं। अब हम इसमें छोले डाल देंगे। छोले हम इसमें ये पानी जो है इसका इसके सहित डालेंगे। छोले डालने के बाद इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से चला देना है। जो हमने इसमें टमाटो प्यूरी डाली है उसकी वजह से हमारे छोलों में थिकनेस आएगी, हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी गाढ़ी बनेगी।
गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है। फ्लेम पर मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए छोले यहाँ पर हमारे बनकर लगभग तैयार हैं। अब हम यहाँ पर गैस का जो फ्लेम है वो ऑफ कर देंगे। यहाँ पर अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया मिला देंगे। छोले हमारे बनकर तैयार हैं। अब हम चावल बनाना शुरू करते हैं। चावल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बासमती। इसको हम यहाँ पर अच्छे तरीके से पानी से धो लेंगे जब तक इसका गंदा पानी निकलना बंद ना हो जाए। इसके लिए हमें लगभग चार से पाँच बार इसे पानी में धोना है। चार से पाँच बार पानी में धोने के बाद इसका पानी यहाँ पर इस तरीके से एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अब हम इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी पानी में भिगा कर रख देते हैं। पंद्रह मिनट के बाद हम इस पानी को यहाँ से निकाल देंगे। साथ ही इस पानी को निकालने के बाद हम चावल को डालेंगे प्रेशर कुकर में। प्रेशर कुकर में जिस कप से हमने चावल नाप कर लिया है, एक पूरा कप पानी डालेंगे और एक चौथाई कप पानी डालेंगे, यानी कि सवा कप पानी। उसके बाद हम इसे प्रेशर कुकर में एक पूरी सीटी लगाएंगे और दूसरी सीटी आने से पहले गैस ऑफ कर देंगे। अब हम भटूरे बनाना शुरू करते हैं। भटूरे बनाने के लिए हमें चाहिए इस तरीके से यहाँ पे एक बर्तन, साथ ही में हमने उसमें लिया है मैदा। मैं यहाँ पर लगभग डेढ़ कप मैदा ले रही हूँ। ये देखिए यहाँ पर इस कप से नाप कर मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। पहले मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है। इसके बाद ही अब हम इसमें एक कप मैदा और लेंगे। भटूरे बनाने के लिए हमें चाहिए खट्टा दही। अब हम इसमें दही डालेंगे। सबसे पहले हम मैदा में यहाँ पर डालेंगे दही। यहाँ पर इसी चमचे से नाप कर मैंने यहाँ पर दही लिया है। ये देखिए एक चमचा मैंने यहाँ पर डाला है। इसके बाद एक और चमचा मैंने यहाँ पर डाला है, तो लगभग दो चमचे दही मैंने यहाँ पर इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा, जिसे कि हम मीठा सोडा भी कहते हैं। साथ ही अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक। इसके बाद अब हम इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा चीनी हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून चीनी भी इसमें डाल दी है। अब इन सभी चीज़ों को हमें यहाँ पर अच्छे तरीके से मिलाना है। उससे पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ। इससे जो हमारे भटूरे बनेंगे वो देखने में भी सुंदर लगेंगे। तो अब हम इसे, जैसे कि हम रोटी के लिए आटा गूंधते हैं, तो उसी तरीके से हमें यहाँ पर डो बनाना है। इस डो को हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं करना है। डो हमारा यहाँ पर गूंथने के बाद रेस्ट करेगा। तो जैसे हम आटा मांडते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें यहाँ पर ये डो बनाकर तैयार करना है। इसके लिए हमें थोड़ा पानी भी चाहिए होगा। बहुत ज़्यादा पानी हमें यहाँ पर नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा करके हमें पानी लेना है। जैसे ज़रूरत होगी वैसे ही हमें यहाँ पर पानी डालना है। एक साथ बहुत ज़्यादा पानी हमें यहाँ पर नहीं डालना है। यहाँ पर आप देखेंगे लगभग एक कप पानी मैंने यहाँ पर लिया है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी हमें इसमें डालना है।
ये देखिए डो यहाँ पर हमारा लगभग गूंथ चुका है। जैसे कि रोटी के लिए आटा गूंधा जाता है उसी तरीके से डो हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है। इस तरीके से हम यहाँ पर डो को चेक करेंगे। देखिए अगर आप आटा दबाएंगे तो वो उभर कर ऊपर की तरफ वापस आएगा। ये देखिए अब हम इसे यहाँ पर लगभग डेढ़ से दो घंटे के लिए रेस्ट देंगे। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लेंगे इस तरीके से और इसमें लगा देंगे। इससे क्या है कि जो हमारा आटा है, जो हमारा डो है, उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी रहेगी और इसके ऊपर जो पपड़ी आ जाती है वो भी नहीं आएगी, जैसे कि आटा सूखने पर आ जाती है। हमें इसे यहाँ पर ढक देना है। ढककर अब हम इसे रख देंगे लगभग डेढ़ से दो घंटे के बाद। अब हम इसको चेक करेंगे। लगभग दो घंटे हो चुके हैं। अब हम आटा चेक करते हैं जो हमने गूंद कर रखा है। ये देखिए भटूरे के लिए जो हमारा डो यहाँ पर हमने तैयार किया था ये एकदम रेडी है। अब हम इसके भटूरे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमें क्या करना है, इससे छोटे छोटे पेड़े हमें यहाँ पर निकालने हैं और उसे हमें यहाँ पर हल्का सा तेल लगाकर, जैसे कि हम रोटी बेलते हैं तो उसी तरीके से बेलना हमें शुरू करना है। इस तरीके से इससे हम पेड़े निकाल लेंगे, जिसे हम लोई बोलते हैं। लोई थोड़ा सा आटे का जो हिस्सा है वो हम यहाँ पर इस तरीके से निकाल लेंगे और इसको अब बेलना शुरू करेंगे। आप यहाँ पर देखेंगे हाथ पर ज़रा सा भी ये आटा नहीं लग रहा है, इसका मतलब जो हमारा डो है वो एकदम परफेक्ट है। अब जिस भी शेप में आप भटूरा बनाना चाहते हैं, लंबा या फिर गोल, उसी शेप में आप इसे बेल सकते हैं। मैं यहाँ पर भटूरे का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखूँगी, मीडियम साइज़ के भटूरे हम यहाँ पर बनाएंगे। साथ ही मैं यहाँ पर भटूरे का जो भटूरे का जो शेप है वो यहाँ पर मैं थोड़ा लंबा रखूँगी, जैसा कि दुकान पर मिलते हैं थोड़े लंबे भटूरे, उसी तरीके से मैं यहाँ पर भटूरे को बेल रही हूँ। उसी शेप में हम यहाँ पर भटूरे बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से भटूरे को हमने बेल लिया है। कढ़ाई में हमने तेल पहले से गर्म होने के लिए रखा है। तेल हमारा यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर गर्म हो रहा है। तेल में अब हम भटूरे डालना शुरू करते हैं। ये देखिए इस तरीके से भटूरे को हमें यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। जैसे ही भटूरे का कलर गोल्डन ब्राउन होगा हम इसे तेल के बाहर निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी सभी भटूरों को हमें यहाँ पर तल लेना है। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इन्हें यहाँ पर तलना है। जब एक तरफ से सिक जाए तो उसके बाद हमें इन्हें पलट देना है। ये देखिए यहाँ पर ये भटूरे जो है यहाँ पर फूलने शुरू हो गए हैं। एक एक करके मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से सभी भटूरों को हमें यहाँ पर तलना है। छोले भटूरे और चावल की थाली हमारी यहाँ पर तैयार है। साथ ही इसे हमने यहाँ पर सर्व किया है खीरा और टमाटर के सलाद के साथ। आप भी इस तरीके से ये थाली अपने घर पर एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। छोटी पार्टी के लिए घर में ये मिनी कॉम्बो में एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। घर में जब भी कोई छोटी पार्टी हो तो आप इसको बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।